नमस्ते जी। ओके, नमस्ते जी, मेरी आवाज़ आ रही है? हाँ आ रही है। मतलब आवाज़ सुन कर के आप लोगों ने रिएक्ट किया या सिर्फ मेरे बॉडी लैंग्वेज से? ललिता जी आ रही है ना? <laughs> सबको मैं देख पा रहा हूँ। जो लोग अवेलेबल हैं कैमरा ऑन करके अपना चेहरा दिखा लीजिए मुझे। गायत्री मेरी आवाज़ आ रही है? बिल्किस, नेटवर्क अटका है क्या? अटक गया है क्या?
जी सर, आज नेटवर्क इशू बहुत है।
हाँ, बहुत ज़्यादा हो रही है।
क्यों?
सर बाहर का मौसम खराब है शायद, इसलिए हो सकता है।
इस कारण से हो सकता है।
हाँ अभी सब अटक गया था, देखो फिर से अटक गया, फिर से अटक गया।
मौसम पूरा खराब है ना सर बाहर।
कनेक्टिंग, वॉइस नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है, क्या दिक्कत है? डिम्पल आओ तो क्या बोलते हैं, वाईफाई को लेकर दिक्कत चल रहा है क्या पहले से ही?
जी सर, अभी वाईफाई में प्रॉब्लम है थोड़ी सी। आ रही है सर, आवाज़ आ रही है।
आवाज़ आ रहा है, बीच बीच में अटक रहा है, ऐसा कुछ। चलो जो भी है जैसा भी है, रिकॉर्डिंग तो हो रही है, बात हम हो लेंगे, कर लेंगे अच्छे से।
हम्म जी सर।
ठीक, 24।
ट्वेंटी।
चलिए जी आप लोगों के सवाल पढ़ते हैं। बेटा जिन लोगों को किसी रीज़न से कनेक्शन का प्रॉब्लम हो रहा होगा, अभी क्लास ये जो मीटिंग ख़त्म होते ही एक घंटे के भीतर भीतर ये अपलोड हो जाएगा यूट्यूब में, आपको मिल भी जाएगा, तो उसमें हम देख सकते हैं, है ना। जगदीप सिद्धू जी कहते हैं नमस्ते सर, कैसे हैं आप? मैं बहुत अच्छा हूँ जी, thank you. Whatever little I am today it's all because of your your teaching, thank you so much. परमात्मा की कृपा है जी और मेरे गुरुओं का आशीर्वाद है, उनका ही सिखाया मैं आप लोगों को बता पा रहा हूँ। सर एक्जिमा के लिए कौन सा साइन यूज़ करना चाहिए और कौन से चक्र को हील करना चाहिए? स्वाधिष्ठान चक्र, हाँ एक्जिमा के लिए स्वाधिष्ठान और आज्ञा दोनों को हील करते हैं। ऋषि डायमंड का भी इस्तेमाल करेंगे और डायरोसे का इस्तेमाल करेंगे। डायरोसे और ऋषि डायमंड दोनों का इस्तेमाल होगा। 3 से 6 मिनट की हीलिंग, स्वाधिष्ठान, सैक्रल चक्र और आज्ञा चक्र मतलब कि थर्ड आई चक्र, दोनों को हम हील करेंगे। दोनों को हील करने से ही एक्जिमा जैसे प्रॉब्लम्स का को हम हील कर पाते हैं। सर जब 21 डेज हीलिंग देते हैं रिलेशनशिप हीलिंग को, तो च-, तो ची बॉल, ची बॉल बना के दे सकते हैं या डेली करना चाहिए? शुरू में डेली करना चाहिए। जब आप और ची बॉल की प्रैक्टिस अगर अच्छी हो गई है, मतलब आपने ची बॉल पर महारत हासिल कर ली है, है ना, कुछ समय के बाद आपको पता चल जाता है, तो आप ची बॉल बना करके भी रखिए और हीलिंग भी डेली करते रहिए। उससे आपको समझ में आ जाएगा। एक ट्रांजिशन का टाइम आपको पता चलता है कि जब तक ची बॉल आपका परिपक्व नहीं हुआ है, शक्तिशाली नहीं हुआ है, ची बॉल आपका शक्तिशाली का हो गया है, ये आपको कैसे पता चलेगा कि जब भी आप ची बॉल बना करके कहीं भी रखें वो आपके चित्त में हमेशा रहेगा। मतलब जैसे हम प्रेजेंट मोमेंट में रहते हैं वैसे ही ये बिल्कुल वैसा है जैसा कि हमने टंकी में पानी भरने के लिए पाइप लगाकर छोड़ दिया है, लेकिन हमारे चित्त में वो है कि वहाँ पानी भर रहा है। जैसे आप जो महिलाएँ हैं वो किचन में गैस पर दूध चढ़ाकर छोड़ देती हैं, घर का कोई भी काम कर रही हैं, लेकिन चित्त के एक हिस्से में है ना कि दूध चढ़ा हुआ है। कभी-कभी दूध जल जाता है, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपके चित्त में रहता है कि कितनी देर में वो उबल जाएगा, कितनी देर में चावल बन जाएगा, कितनी देर में सब्जी को जाकर के चप्पू चलाना है, कितनी देर में रोटी सिक जाएगी। ये कहीं ना कहीं हमारे चित्त में होता है। तो ची बॉल भी वैसे, जब वो आपके चित्त में रहना शुरू कर देगा, मतलब समझ जाना आपकी महारत हो चुकी है ची बॉल में, तभी आप ची बॉल का प्रयोग करें। ऐसा नहीं है कि ची बॉल को एक किताब की तरह कहीं ले जाकर रख दिया और वो होता रहेगा, नहीं। ची बॉल का एक हिस्सा हमेशा आपके चित्त में रहेगा। थोड़े टाइम के लिए आप डिस्कनेक्ट हो सकते हैं, लेकिन हमेशा घूम के आपके चित्त में वो रहेगा। ये बिल्कुल वैसा ही है कि आपका 3 साल का 4 साल का जो बच्चा है वो जब आंगन में या मोहल्ले में खेलने गया है, तो आप घर का कोई भी काम कर रही हैं तो आपका ध्यान आपके बच्चे की तरफ है कि वो का, क्या कर रहा होगा, कैसे कर रहा होगा, कैसे किसके साथ खेल रहा होगा, और आप ध्यान रखे हुए हैं और आप बीच-बीच में नज़र रखे हुए हैं। तो ये सही तरीका होता है ची बॉल बनाने का। ची बॉल आपकी शक्ति का, आपके, आपकी तपस्या का ही एक हिस्सा है। ये नहीं कि आपने बस हाथ घिसा, ये बनाया ची बॉल, नहीं। जैसे सोशल मीडिया में, यूट्यूब में हम लोग बता देते हैं ना कि ऐसे करने से ची बॉल बन जाता है ना, वैसे ही करने से बनता है। लेकिन ची बॉल बनाने के लिए ये बिल्कुल वैसी बात है कि ऐसे ऐसे बेलने से रोटी बन जाता है। आटा किधर से आएगा?
वो आटा किधर से आएगा? वो आटा ही आप, वो आटा आपकी तपस्या है, आपका आत्मबल है, जो आप डेली हीलिंग प्रैक्टिस करते हैं तो इकट्ठा करते हैं, जब ध्यान करते हैं तो इकट्ठा करते हैं, नींद में जब सोते हैं तब आप उस, उस, उस कॉस्मिक एनर्जी को इकट्ठा करते हैं। आप नाम जप करते हैं, आप माला जप करते हैं, आप अपने प्रभु का भजन करते हैं, आ, साथ ही साथ अगर आप पुण्य करते हैं, जैसे कि दान कर रहे हैं, गरीबों को खाना खिला रहे हैं, चींटियों को खाना खिला रहे हैं, किसी के लिए कुछ भी कर रहे हैं, तो जब भी आप पुण्य का काम कर रहे हैं तो वो एक कॉस्मिक एनर्जी, वो एक स्पिरिचुअल पावर एनर्जी जो है इकट्ठी होती जा रही है। वही ऊर्जा है जिसे आप ची बॉल के फॉर्म में बनाते हैं और कहीं जाके छोड़ देते हैं, कहीं जाके रख देते हैं। लेकिन अगर आप उसके साथ नहीं जुड़े हुए हैं, नहीं बने हुए हैं, तो अपने आप वो गायब हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि हर ऊर्जा का हर पुंज आपकी नाभि से जुड़ा होता है। यहाँ तक कि जब हम आ, कायागमन करते हैं, एस्ट्रल प्रोजेक्शन बोलते हैं जिसे, या आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस बोलते हैं, जब शरीर से भी बाहर निकलते हैं तो भी हमारी चेतना हमारे शरीर से हमारे नेवल के कॉर्ड से जुड़ा होता है, है ना। और इसी में हम एक और चीज़ कहते हैं, कॉर्ड कटिंग करते हैं। जैसे reiki healing पूरी होने के बाद, हीलिंग प्रैक्टिस पूरी होने के बाद लास्ट में हम कॉर्ड कटिंग करते हैं, मतलब उस परम ऊर्जा से अपने आप को डिस्कनेक्ट करते हैं ताकि वो ऊर्जा हमेशा बहती ना रहे। किसी का हम, किसी की जब हम हीलिंग कर रहे हैं तो हीलिंग पूरी होने के बाद उनसे कॉर्ड कटिंग करते हैं, है ना। एक धागा ऐसे निकला रहता है, उस धागे को हम ऐसे काट देते हैं। तो ये कॉर्ड जो है ये आपके ची बॉल भी आपका इस कॉर्ड से ही जुड़ा रहेगा, आपसे जुड़ा रहेगा। वो तब तक ही जुड़ा रहेगा जब तक कि आपकी चेतना उससे जुड़ी हुई है। बेटा अगर किसी को भी किसी रीज़न से भी आवाज़ नहीं आ रही है तो मान के चलो रात के 9 बजे इसकी पूरी रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी। हाँ जी। आ, सर प्लीज़ मेरे आ, ओ हाँ क्या है सर, प्लीज़ मेरे मेरे पार्सल को भी हीलिंग भेज दो, मुझे अपने ब्रेसलेट पहनना है। ज़रूर बेटा, मैं एक चीज़ बता देता हूँ आप लोगों के लिए, जब भी कोई चीज़ यहाँ से जाता है तो जनरली उसे मैं खुद ही पहना होता हूँ, खुद ही धारण करता हूँ, चाहे गले में हो चाहे हाथों में हो, और उसे हीलिंग प्रैक्टिस, अपनी हीलिंग प्रैक्टिस के समय उसे अपने साथ रखता हूँ ताकि वो उन्हीं ऊर्जाओं के साथ आपके पास जाए जो जिन ऊर्जाओं के साथ वो मेरे गुरुओं से, जो मेरी मेरी यात्रा से, मेरे अनुभवों से, मेरे जीवन की साधनाओं से और मेरे गुरुओं के आशीर्वाद से, जो उनकी शक्तिपात से जो मुझे मिला है, उसका कुछ अंश उन ब्रेसलेट या उन घटकों के साथ आपको भी वो चीज़ मिल सके। तो जैसे मैं अपने गुरुओं से जो चीज़ चाहता था, मैं जानता हूँ कि आप भी वो चीज़ मुझसे चाहते ही होंगे, इसलिए वो ज़रूर मैं करता हूँ। तो ये आपको मांगने की आवश्यकता नहीं है, ये आपका अधिकार है। बिल्किस जी कहते हैं हेलो सर नमस्ते, सबकॉन्शियस माइंड की हीलिंग कैसे करते हैं रेकी से और स्विच वर्ड, स्विच सिंबल्स तो भी used, switch symbols to be used, solar plexus chakra को हील करना है ना, अफ, uh, करना है ना, और अफर्मेशन क्या बोलना है। हाँ, सबकॉन्शियस माइंड को जब हम हील करते हैं तो सबसे पहले बेटा ये मान के चलो कि आज्ञा चक्र उसमें प्रमुख होगा, सोलर प्लेक्सस हमारा सेकेंडरी होगा। जैसे कि ड्राइवर और कंडक्टर हम बोल सकते हैं, इसमें ड्राइवर होगा आज्ञा चक्र और कंडक्टर होगा सोलर प्लेक्सस। इन दोनों को जब हम एक साथ हील करते हैं तब हम सबकॉन्शियस को किसी के हील कर पाते हैं। मतलब कि मन में कोई बात को डालना या मन से किसी बात को निकालना। अफर्मेशन क्या होगा बेटा? अफर्मेशंस को लेके बहुत धोखे हैं, लेकिन आ, कि प्रेजेंट टेंस में बोला जाए कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में बोला जाए कि प्रेजेंट परफेक्ट में बोला जाए। तो अगर सबकॉन्शियस को हील कर रहे हैं रेकी के माध्यम से तो प्रेजेंट परफेक्ट में बोलिए कि थैंक यू कि ये हो चुका है, थैंक यू मेरे सर में बाल आ चुके हैं, ठीक है, थैंक यू मेरे सर में घने खूबसूरत बाल आ चुके हैं। <laughs> अब दिमाग क्या बोलेगा, अभी तो बाल नहीं आए हैं, अभी तो छोटे-छोटे ही हैं। नहीं, उसी को सपोर्ट करता है आपको सोलर प्लेक्सस, उसी को सपोर्ट करता है सोलर प्लेक्सस। उस इलॉजिकल को लॉजिकल बनाने में आपकी मदद करेगा सोलर प्लेक्सस। हमेशा याद रखना बेटा। एक बात बताऊं, सोच के देखो कि आप में से ज़्यादातर लोग हिंदू परिवार में पैदा हुए हैं, कुछ लोग जैन परिवार में पैदा हुए हैं, कुछ लोग मुस्लिम परिवार में पैदा हुए हैं। अगर आज अचानक मैं कोई यूँ ही कोई एकदम से अलग अफ्रीका का कोई धर्म लेकर आऊँ, रिलीजन आपके सामने लेकर आऊँ, इंट्रोड्यूस करूँ और आपको समझाने की कोशिश करूँ कि इसमें ऐसा ऐसा होता है, तो वो आपके लिए एकदम इलॉजिकल है ना, बिल्कुल इलॉजिकल है, वो समझ में ही नहीं आएगा। एक्सेप्टेंस तो बहुत दूर की बात है, वो तो समझ में ही नहीं आएगा। लेकिन अगर हम अपने हिंदू धर्म के बारे में या बौद्ध धर्म के बारे में या जैन धर्म के बारे में उन्हें समझाएंगे तो ये उनके लिए भी इलॉजिकल है।
तो जब हम जन्म लिए अपने परिवार में, तो शुरुआती समय में ही हमारे, हमारे मन में हमारे धर्म, हमारे संस्कारों के बारे में हमें सिखाया गया, और उस इलॉजिकल थिंग को जो किसी और के लिए इलॉजिकल हो सकता है, उस इलॉजिकल थिंग को हमने स्वीकार कर लिया। तो वैसे ही सोलर प्लेक्सस पे अगर आप हाथ रख करके अफर्मेशन देंगे तो कोई भी बात जो इलॉजिकल लगती है, जैसे कि मेरे सिर पे घने मुलायम सुंदर काले घने बाल हैं, इस बात को आपका आज्ञा चक्र स्वीकार नहीं करेगा, लेकिन सोलर प्लेक्सस की, की शक्ति से उस बात को स्वीकार कर से कर लेगा वो। अफर्मेशन ऐसा करेंगे तो, तो जो भी चीज़ आप बताना चाहते हो सबकॉन्शियस को, उसको हो चुका है के फॉर्म में करना। ऋषि डायमंड सिंबल का इसमें इस्तेमाल करेंगे। अपने पूरे आभा को, आभा मंडल को या किसी के भी पूरे आभा मंडल को चौकुरे से पहले क्लीन कर लिया, चौकुरे को स्थिर कर लिया, सेहकी को भी स्थिर कर लिया। क्यों? क्योंकि सेहकी ऊर्जा को बैलेंस करता है, है ना। और इसके बाद ऋषि डायमंड चक्र, ऋषि डायमंड सिंबल बनाया आज्ञा चक्र पे, और ऋषि डायमंड सिंबल बनाया आपके सोलर प्लेक्सस पे। कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने इन दोनों पर नहीं बनाया तो अपने हाथों पे बना लीजिए, और एक हाथ आज्ञा चक्र पर और एक हाथ सोलर प्लेक्सस चक्र पर। और इसके बाद आप अफर्मेशन देना शुरू कीजिए और आप देखेंगे कि सिर्फ 11 दिनों में ही प्रभाव मिलेगा। नॉर्मली अगर आपके पास सिंबल्स नहीं है, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं करी है, तो भी 21 से 45 दिन में इफेक्ट मिल जाता है। लेकिन क्योंकि आप एक हीलर हैं, आप रेगुलर प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो वो 11 दिनों में ही उसका असर दिख जाएगा। दूसरा सवाल है, होंशा जेशोनिन से ऐसा अफर्मेशन दिया था कि वो सिस्टर के साथ अच्छा, के साथ एक क्या लिखा समझ में नहीं आया, फ्रेंडली पीसफुल रिलेशनशिप हो and healing done for 45 days, but कल से काफ़ी फाइट हो रहा है, प्लीज़ आप भी हीलिंग सेंड कर दो। How can I heal this? बेटा जैसे मैंने बताया वैसे करना, उन दोनों के आगे और सोलर प्लेक्सस पे हीलिंग देना, और अंतःकरण सिंबल, अभी तो ग्रैंड मास्टर अगर कर लिए होंगे, प्रैक्टिस कंप्लीट हो चुकी है, तो अंतःकरण सिंबल का भी उन दोनों के बीचों में, दोनों के हृदय के बीच में अंतःकरण सिंबल बनाना। यहाँ पर होंशा जोशनिन का प्रयोग नहीं करना, क्योंकि वो दोनों के बीच में ऑलरेडी फाइट है, वो दोनों आपस में एक दूसरे को दुश्मन मानते हैं, तो होंशा जोशनिन से हम उन दोनों के बीच में ब्रिज बना देंगे।
तो वही नेगेटिविटी एक दूसरे में क्रॉस होनी शुरू हो जाएगी। तो कोई ब्रिज नहीं होना चाहिए, एक स्पेस बनाइए। स्पेस बनाने के बाद स्पेस के बीच में कोई ऐसा चीज़ रखिए जिससे वो दोनों एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हों। हाँ, अगर वो दोनों बच्चे आपसे दूर हैं, आप अपने और उनके बीच में एक ब्रिज बनाना चाहते हैं ताकि आप उनकी हीलिंग कर सकें, डिस्टेंस हीलिंग कर रहे हैं, तब होंशा जैशन इनका प्रयोग हम करेंगे। अगला सवाल है, अंदर से हैप्पीनेस फील करने के लिए कौन सा सिंबल यूज़ करें एंड स्विच वर्ड। अंदर से हैप्पीनेस फील करने के लिए सिर्फ से ही की सिंबल का इस्तेमाल करेंगे हृदय चक्र पर, और वो होगा divine happiness switch word. Number है 62626। ये आपका एंजल नंबर है और इस एंजल नंबर को हम लिखते हैं बिल्कुल यहीं हृदय के पास। हाथ से लिख करके, आप हवे में लिख करके इस तरह से रख सकते हैं, हाथों में लिख करके इस तरह से रख सकते हैं, या पेन से सीधे चेस्ट पे लिख लें। लिखते नहीं बनता है, मेरे को मालूम है, इसलिए ही ये सबसे अच्छा तरीका है कि हाथों में लिखा और ऐसे रख लिया। ठीक है, जो लोग नहीं लिख पाए हैं रिकॉर्डिंग मिल जाएगा, रिकॉर्डिंग में देख लीजिएगा बेटा। हाँ, अगला सवाल है, लेग के हील्स में बहुत पेन है, प्लीज़ हीलिंग सेंड कर दो। आपके ज़रूर, आपके आपकी तरह अच्छे से अपने बात कैसे समझाना है जब हम हील करते हैं अपने फैमिली को। एक लंबा हीलिंग आप अपने सिर्फ विशुद्ध चक्र को कीजिए, वाक शुद्धि कहते हैं। पता है, आ, आप में से आ, आप लोग मेरे वीडियोस को देखते हो और मुझे यहाँ भी बात करते हुए सुन रहे हो, आप लोगों को समझ में आता होगा कि मेरी ज़ुबान साफ़ नहीं है, मेरी लैंग्वेज भी साफ़ नहीं है, ना मेरी हिंदी बहुत अच्छी है, ना मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है, ना ही मेरी संस्कृत बहुत अच्छी है। मैं किसी भाषा में बहुत अच्छा नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि विशुद्धा चक्र में ऊर्जा है, इसलिए जब मैं बोलता हूँ तो वो कानों को सुनने में अच्छा लगता है, है ना? तो आपका, आपके सवाल का यही जवाब है कि अपने विशुद्धा चक्र को हील कीजिए और आप देखेंगे कुछ ही समय में आपकी वाकशुद्धि होनी शुरू हो गई है। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाया है, यूट्यूब में देखिएगा। कुछ एक और प्रैक्टिस बताए हैं जिसमें हम उसको करते हैं जिससे वाकशुद्धि होती है। दूसरा, अगर आप बोलना बहुत अच्छा सीखना चाहते हैं तो मौन का अभ्यास कीजिए। <laughs> अगर एक बहुत अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं, बहुत अच्छा बोलना सीखना चाहते हैं, परिवार में या अपने क्लाइंट्स के सामने समझाना चाहते हैं, तो मौन का अभ्यास कीजिए। क्योंकि जब आप दो घंटे, छः घंटे, दस घंटे, चौबीस घंटे, दो दिन, छः दिन, सात दिन कोई भी मौन का संकल्प पूरा करते हैं, तो जब आप मौन होते हैं तो आपका मन बहुत कुछ बोलने के लिए फड़फड़ा रहा होता है और वो ऐसी ऐसी बातों को बोलना सीख जाता है भीतर ही भीतर कि जब आप मुंह खोलते हैं तो बहुत अच्छी बातें कह पाते हैं, बहुत सुलझी हुई बातें कह पाते हैं और आपको बोलने का महत्व समझ में आता है कि कब बोलना है और कब नहीं बोलना है। और वैसे भी एक बात हमेशा जान लीजिए, बोलने से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है नहीं बोलना। कब नहीं बोलना है ये सीखना बहुत ज़रूरी है। तो अब जब आप कभी अपने क्लाइंट्स के सामने, अपने पेशेंट के सामने, पेशेंट्स आपके सामने बहुत सारी बातें कहेंगे, बहुत सारी प्रॉब्लम्स बताएंगे और आप अपना पेशेंस खोए बिना, अपना धीरज खोए बिना उनकी पूरी बात सुनेंगे और फिर थोड़ी सी बातों में उनको संतुष्टि प्रदान करेंगे। क्योंकि आप जितना ज़्यादा बोलेंगे, जितना अपने क्लाइंट को, अपने पेशेंट को की बातों को काट काट के, उनकी बातों को रोक रोक के ज़्यादा बोलेंगे तो वो कन्विंस नहीं होगा, उनको समझ में नहीं आएगा आपका बात। ज़्यादातर लोग, ज़्यादातर क्लाइंट्स, एक बात जान लो बेटा, जब आपके सामने, आपके पास हीलिंग के लिए आते हैं तो असल में वो अपनी बातों को कहना चाहते हैं, वो अपनी बातों को बताना चाहते हैं। उन्हें भी नहीं पता होता है कि वो अपनी बातों को मैक्सिमम तो बातों को जब आपके सामने उड़ेल देते हैं ना, आप एक डस्टबिन की तरह हो, जब वो अपने आप को पूरी तरह से आप, आप पर खाली कर देते हैं, उनको वहीं से आराम मिलना शुरू हो जाता है। और being a healer, this is your responsibility कि आप उनके कचरे को अपने अंदर धारण करें और रात को जब आप अपनी हीलिंग प्रैक्टिस करते हैं या क्षमादान प्रार्थना करते हैं या जो भी रात को प्रैक्टिस करके सोते हैं, उस सारी ऊर्जा को माता प्रकृति को समर्पित करके फिर आप अगले दिन के लिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अगला है please blessing and healing send कर दो, thank you so much for all teaching, thank you. परमात्मा की कृपा आप पर सदा बनी रहे बेटा। चलिए आगे आते हैं। ममता जी कहते हैं नमस्ते जी, ची बॉल बनाने के लिए क्या हम सभी अफर्मेशन हाँ हेल्थ बिजनेस के की एक साथ डाल सकते हैं? ची बॉल कितनी देर के लिए रहता है? इसका, इसका जवाब मैं दे चुका हूँ बेटा, कितनी देर के लिए रहता है। हाँ, लेकिन ये बताता हूँ, बता रहा हूँ कि ची बॉल सभी के लिए एक साथ बनाया जा सकता है, लेकिन शुरुआत में एक एक करके बनाइए, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए बनाइए, क्योंकि धीरे-धीरे ही आपको महारत हासिल होगी उस चीज़ में, है ना। देखिए, हम चौकोरे के लिए भी काम कर रहे हैं, डाइकोमियो पे भी काम कर रहे हैं, मिदास पे भी काम कर रहे हैं, आँख पे भी काम कर रहे हैं, विशुद्धा, अ, बहुत सारे सिंबल्स पे हम काम कर रहे हैं, फिर चक्रास पे हम काम कर रहे हैं। तो हमारा जो ध्यान है, हमारा जो चित्त है, अलग-अलग दिशाओं पे है, अलग-अलग दिशाओं में। कविता जी सुनाई, सुन पा रहे हैं मुझे? <laughs> हाँ, अलग-अलग दिशाओं में हम अपना, अपनी ऊर्जा को लगा रहे हैं, तो इस वजह से ची बॉल पे हम पूरी ऊर्जा दे नहीं पाते। सच कहूँ तो ची बॉल पे पूरे ढाई से तीन महीने हमारे गुरुओं ने हमें कुछ नहीं सिखाया, सारी प्रैक्टिस बंद करवा के ढाई से तीन महीने केवल ची बॉल की ही प्रैक्टिस करवाई थी। ची बॉल की प्रैक्टिस इतनी लंबी कराई थी इसलिए क्योंकि वो जब आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा प्रमुख हो जाता है, क्योंकि आप एक इंसान के सिर पे ची बॉल बना के बहुत सारे सिंबल्स उस ची बॉल में डाल करके छोड़ दे रहे हैं। ये बिल्कुल एक मटके की तरह है, जैसे शिवलिंग के ऊपर एक मटका लगा होता है ना, जिससे ड्रॉप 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 पानी गिर रहा होता है, बिल्कुल वैसे ही ची बॉल होता है, जिसमें हम ची बॉल में ऊर्जा को डाल देते हैं और धीरे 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 वो उतर रहा होता है, है ना। हाँ, तो गायत्री सर हीलिंग प्रैक्टिस दिन में दो बार कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन <laughs> चौबीस, ये कभी-कभी क्या होता है, लोगों के अनुभव के आधार पर मैं बता रहा हूँ, इतने सारे स्टूडेंट्स लोगों को सिखाने पढ़ाने के बाद जो समझ में आता है कि दो बार आप हीलिंग प्रैक्टिस करते हैं, फिर कुछ समय ऐसा आता है कि इतना मन अजीब सा उचाट होता है और दिन में एक बार कभी प्रैक्टिस रुक जाती है। तो ज़्यादा ना करें, एक दिन में एक बार की प्रैक्टिस नब्बे दिन पूरी करने के बाद दो बार में शिफ्ट करें अपने आप को। कभी-कभी मन करता है तो कर लीजिए, कोई और प्रैक्टिस कर लीजिए, जैसा कि दूसरी बार अगर बैठना है तो ध्यान के लिए ही बैठ जाइए। डबल प्रैक्टिस करने से आपको कोई अलग से बेनिफिट नहीं मिलेगा। जितना चौबीस घंटे में आपकी आभा, आपकी चेतना ग्रहण कर सकती है, उतना ही होगा। ये बिल्कुल ऐसा है कि ज़्यादा खा लेने से आपको ज़्यादा मिनरल्स, ज़्यादा पोषक तत्व नहीं मिलेंगे। आपका शरीर उतना ही सोख पाएगा जितना वो सोख सकता है, है ना। ज़्यादा पानी पी लेने से आपका शरीर उतना ही हाइड्रेट होगा जितना वो हो सकता है, बाकी को वो बाहर कर देगा। तो ऊर्जा भी ऐसे ही हो सक होती है। आ, नमस्ते स-, सपना जी कहते हैं, नमस्ते सर कैसे हो? मैं बहुत अच्छा हूँ सपना जी। आ, जस कौर कहते हैं नमस्ते गुरुजी। नमस्ते जी। आज अट्यूनमेंट के टाइम मेरे नेक में बहुत पेन हुआ एंड सच बता रहा हूँ जस, जस मैं बता रहा हूँ कि <laughs> मेरा, मेरे नेक में अभी तक पेन है, मैं बस ऐसे ऐसे ही देख रहा हूँ। शायद <laughs> हो सकता है जिस टाइम आपका अटेनमेंट मैं कर रहा था उस टाइम ही मेरे गले में लचक आई होगी और वही चीज़ आपके अंदर भी आ गई, क्योंकि हम स-, एक समय पे जब अलाइन होते हैं तो वो सारी चीज़ें हो जा होती हैं, हम वैसा फील करते हैं, उस फीलिंग्स को, उस पेन को या उस अनुभवों को, हाँ, चाहे वो दैवी हो चाहे वो <laughs> हम एक साथ फील करते हैं। या तो आपका पेन मुझे मिला या तो मेरा पेन आपको मिला, लेकिन अच्छी बात यह है कि हम दोनों एक ही पेन में हैं। मैं मानता हूँ कि शायद आपका पेन कम हो गया होगा, लेकिन मेरा पेन तो अभी है। <laughs> नेक में बहुत पेन हुआ है एंड आफ्टर मेरे हैंड में, अच्छा हैंड में भी पेन हुआ, बाकी सब ऐसा था, ध्यान लगाते समय मन भटक रहा था। हाँ, मन भटकता है बेटा, मन भटकता है, उसी भटकाव को ही थामने के लिए शक्तिपात किया जाता है। गुरुजी मेरा सवाल ये है कि मैं सुबह पाँच बजे काम स्टार्ट कर देती हूँ और शाम को काम से आने के बाद आने के बाद स्नान लेती हूँ। Please can you suggest suggest me suitable time for my practice. या तो पाँच बजे से पहले ब्रह्म मुहूर्त में कर लीजिए या तो रात को सोने से पहले कर लीजिए, क्योंकि रात को शावर ले चुके हैं आप, स्नान कर चुके हैं आप, तो रात को सोने से पहले अपनी प्रैक्टिस करके सो जाएंगे तो ये बहुत अच्छा होगा। क्योंकि सुबह आप पाँच बजे अपना काम शुरू कर रहे हैं तो एकदम थ्री थर्टी उठ के अपनी प्रैक्टिस कर पाना आपके लिए थोड़ा मन में एक रहेगा कि पाँच बजे काम शुरू करना है। धीरे धीरे वो भी हो जाएगा। जैसे कि अब हमारी आदत पड़ चुकी है, हम थ्री थर्टी नींद खुल ही जाती है, रात को नौ दस बजे सो जाते हैं, थ्री थर्टी फोर ए एम नींद खुल ही जाती है, क्योंकि वो आदत बन चुकी है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सोच के सोए हैं कि कल आराम से उठेंगे, कल कुछ नहीं करना है, बहुत थकान हो गया, फिर भी थ्री थर्टी नींद खुल जाती है। फिर टुकुर टुकुर देखते हैं, उठ के थोड़ा टहलते हैं, अब क्या करें, फिर किताब उठा के पढ़ते हैं, फिर नींद आती है। दोबारा सोने के लिए एफर्ट करना पड़ता है सुबह, क्योंकि वो हैबिट है। हमारा ब्रेन अपनी हैबिट में काम करता है, है ना। हम, हम जो भी हैं बेटा, एक बात हमेशा याद रखना, हम जो भी हैं, जो भी कर रहे हैं, चाहे वो अच्छा कर रहे हो या बुरा कर रहे हो, हम सिर्फ अपनी आदतों के ही पुतले हैं, है ना। अभी हाँ, मैं बता रहा हूँ, दो हज़ार चौबीस में मैं चालीस का हो गया।
और इस सारी जीवन के इतने सारे अनुभवों को इकट्ठा करते हुए अपने गुरुओं के सैकड़ों सालों के अनुभवों को हाथ में रखकर मैं ये बोलूँगा कि चाहे आप हीलर बनना चाहते हो, चाहे आप योगी बनना चाहते हो, चाहे आप ध्यानी बनना चाहते हो, या पुण्यात्मा बनना चाहते हो, या पापी बनना चाहते हो, आप जो भी बनना चाहते हो, ये सिर्फ एक आदत है। आज कठिन लगेगी, आज मुश्किल लगेगा, आज ऐसा लगेगा कि कितनी देर बैठना पड़ रहा है, तीन मिनट, ओ my God हाथ दुख गया, अरे रे भाग्य चक्र पे हाथ रखे रखे पूरा कंधा दुख गया, है ना। सहस्त्रार चक्र के ऊपर तो हाथ भी नहीं रखना है, कैसे इतनी देर तक हाथ रहेगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कुछ समय बाद ये सिर्फ एक आदत रह जाएगी आपकी। तीन मिनट, छः मिनट, पंद्रह मिनट आप हाथ ऐसे आराम से रख पाएंगे। और ये अभ्यास क्यों कराया जा रहा है पता है गुरुओं के द्वारा? ताकि जब आप किसी की हीलिंग करें तो हाथ को इस मुद्रा में तीन मिनट, कभी पंद्रह मिनट, कभी बीस मिनट आप कंटिन्यू ऐसे रख सकें, क्योंकि ऐसा भी समय आएगा जब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक लोगों की आपको हीलिंग करनी पड़ेगी, और तब ये आपकी जिम्मेदारी होगी कि आपको सबकी हीलिंग करनी है। तो क्या बोलोगे, मेरा हाथ दुख गया, रुको थोड़ी देर वेट करते हैं? नहीं, उसका अभ्यास आज से ही कराया जा रहा है। सहस्त्रार चक्र में हाथ रखने नहीं दिया जाता, ताकि आपके हाथों में शक्ति रहे, भुजाओं में दम रहे कि आप ये कर सकें, है ना। तो आप जो खाते हैं वो आपकी आदत है, जो आप पीते हैं वो आपकी आदत है। अम, चाहे वो लास्ट वीक हमारी बात हुई थी, चाय पीना छोड़ना है हम लोगों को, क्योंकि गर्मी का मौसम सबसे अच्छा होता है चाय पीना छोड़ने के लिए, क्योंकि ये बेवजह की आदत है जो हमने पाल रखी है। और योगियों को, ध्यानियों को, साधकों को तो ये करना ही नहीं चाहिए। सुबह अच्छी, सबसे पहला जो आहार होता है बहुत ही प्राणों से भरा हुआ होना चाहिए, चाहे वो, अ, शहद पानी हो, चाहे वो एसगार्ड जूस हो, चाहे वो लौकी का जूस हो, चाहे वो एलोवेरा हो, प्राणों से भरा हुआ वो लीजिए, क्योंकि प्राणों से भरा हुआ एक ग्लास आप कोई जूस ग्रहण करते हो तो वो आपके कई घंटों के ध्यान के लिए आपका फ्यूल का काम करता है। ठीक है, चलो इस पर तो मैं हर, हर वीक आप लोगों को छोटा-छोटा ऐसा टोचन देता रहूँगा कि सुबह का क्या करना है, <laughs> सुबह के आहार को लेके ध्यान रखना है, ताकि धीरे-धीरे किसी का किसी का कुछ ना कुछ ऐसा हिले और वो छोड़ दे और नई चीज़ों को शुरुआत कर दे। हाँ, तो एक चीज़ और जान लो कि सबसे बड़ी तपस्या हमें लगती है कि तीन दिन का उपवास करना एक बड़ी तपस्या है, छोटी तपस्या है बहुत। आ, मौन व्रत करना एक बड़ी तपस्या है, नहीं बहुत छोटी तपस्या है। तीन तीन घंटे ध्यान की प्रैक्टिस कर लेना तपस्या है, नहीं बहुत छोटी तपस्या है। खाली पैर एक एक हफ्ते तक या नवरात्रि में पूरे खाली पैर रहना या पूरी एक लंबी यात्रा खाली पैर कर लेना एक बड़ी तपस्या है, नहीं बहुत छोटी तपस्या है। सबसे बड़ी तपस्या क्या है पता है? अपने इस जुबान पे कंट्रोल रखना, चाहे फिर वो बोलने के लिए हो चाहे फिर वो खाने के लिए हो। यहाँ पर जिसने अपनी, अपनी तपस्या की शक्ति को यहाँ संभाल लिया। महाभारत में एक कैरेक्टर है गांधारी, आपको पता होगा, उनके पूरे जीवन के तपस्या की शक्ति कहाँ इकट्ठी हो गई थी पता है ना? उनकी आंखों में, बंद आंखों में। और जब उन्होंने पट्टी हटा के अपने बेटे को वो सारी ऊर्जा ट्रांसफर कर दी, उनके शरीर को वज्र की तरह बना दिया। तो आप जहां पर भी तपस्या करेंगे, अपने शरीर के जिस अंग के से भी आप त्याग करेंगे, तपस्या करेंगे, उसकी पूरी शक्ति वहीं जाके इकट्ठा हो जाएगी। क्योंकि गांधारी ने एक लंबा जीवन आंखों में पट्टी बांध के रखा था, तपस्या की थी, इसलिए वो सारी ऊर्जा वहीं इकट्ठा हो गई। हम हीलर्स की तपस्या हाथों में होती है, हम हीलर्स की शक्ति, तपस्या का बल हमारे हाथों में होता है, क्योंकि हम रोज यहाँ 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 21 मिनट तक की तपस्या करते हैं, तो हाथों में तो वही ऊर्जा हम हीलिंग के लिए किसी और को देते हैं। अब समझना, वैसे ही जब आप अपनी जुबान पे, अपने मुंह में त्याग करना शुरू करते हैं, तपस्या करना शुरू करते हैं, बेहद अनहेल्दी खाने को खाना छोड़ना शुरू करते हैं, शक्कर खाना छोड़ना शुरू करते हैं, चाय पीना छोड़ना शुरू करते हैं, नॉनवेज खाना छोड़ना शुरू करते हैं, क्योंकि हम सिर्फ स्वाद के लिए खा रहे हैं। और वैसे सात्विक खाने को, हेल्दी खाने को हम ग्रहण करना शुरू करते हैं, दालों को खाना शुरू करते हैं। मतलब हमको अपने न्यूट्रिशन का भी ख्याल रखना है, तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए खाना अगर बेस्वाद भी है तो भी उसे प्रेम से ग्रहण करना शुरू कर दिया। और कभी-कभी लोग हमें बहुत कुछ बोल जाते हैं, बहुत कुछ कह जाते हैं, कई-कई जगहों पे हमें किसी को बहुत तेज जवाब देना होता है, वहाँ अपने मुंह को थाम लिया, शांत कर लिया। और उस समय आप जान लो कि भले आपने बहुत कुछ दिल में था लेकिन नहीं बोला, लेकिन क्योंकि आपने इसको थामा है तो आपके मुंह में वो एक तपस्या, वो त्याग की शक्ति आनी शुरू हो गई। मुंह मतलब आपके विशुद्धा में तपस्या की शक्ति आनी शुरू हो गई। अब जब आप किसी को बोलेंगे, अपने क्लाइंट को बोलेंगे कि कितने दिन में ठीक हो जाएगा, आप बोलेंगे, आपके मुंह से निकाल गया 11 से 21 दिन तो लगेंगे आपको, उतने दिन तक तो अपना करना ही होगा। तो 11 से 21 दिन की तपस्या आपको रखनी ही होगी।
तो जैसे ही आपके आपके मुंह से वैसे ही बातें निकलेंगी जो होनी चाहिए, या आपके मुंह से वैसी ही बातें निकलेंगी जो होगी। मतलब आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपने आपकी वाक शुद्धि हो गई है, कब आपकी बातें सुनी जा रही है, कब आपकी बातें साकार होनी शुरू हो गई है। और ये सबसे बड़ा बल होता है एक हीलर का। मतलब कि हमें लगता है कि हमारी, हम अपने हाथों की ऊर्जा से हम लोगों को हील कर पाएंगे, लेकिन सच कहें तो एक हीलर की असली ऊर्जा होती है उसके विशुद्धा में, कि जब वो बोलता है कि हाँ हो जाएगा और वो बोलता है कि अभी समय लगेगा, दोनों ही सच होता है। तो जैसा कि मैंने कहा कि अपने विशुद्ध विशुद्धा चक्र को बल देना शुरू कर दीजिए और यही शक्ति आपके सबसे ज़्यादा काम आएगी, है ना। तो अगला क्वेश्चन क्या है, कहाँ गया ये, मैं खोलना भूल जाता हूँ कभी भी। हाँ, तो नमस्ते गुरुजी, अगर किसी को पाइल्स की समस्या है तो उसे कैसे हील करें? बेटा पाइल्स जो होता है, हिंदी में बवासीर कहते हैं, ये हमें लगता है कि मूलाधार चक्र के पास है तो मूलाधार चक्र को हील करना चाहिए, लेकिन इसमें मूलाधार चक्र को हम हील नहीं करते, इसके लिए हम सोलर प्लेक्सस को हील करते हैं, सोलर प्लेक्सस उदर को हील करते हैं। तो पाइल्स की समस्या के लिए हमेशा सोलर प्लेक्सस को हील करना, ठीक है। सोलर प्लेक्सस को हील करने से आपको ज़्यादा बेहतर मिलेगा रिजल्ट। और ऐसा नहीं है कि आप मूलाधार चक्र को हील करेंगे तो रिजल्ट नहीं मिलेगा, लेकिन सोलर प्लेक्सस आपको बहुत जल्दी रिजल्ट देगा, क्योंकि सोलर प्लेक्सस से जुड़ा होता है आपका। कभी भी बेटा एक बात याद रखना कि अगर चक्रों का सही नॉलेज ना हो कि कौन से चक्र को हील करे, तो सातों चक्रों को हील कर लो, और या किसी गलत चक्र को भी हील कर रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, ऊर्जा वहाँ तक ज़रूर पहुँचती है। उस जगह को सीधे उस जगह को हील कर लो, या सर पे हाथ रख करके उल्टे सर पे की तरफ बैठ करके ऐसे हाथ रख के, मतलब कि ऐसे हाथ रख करके उस जगह पे ऊर्जा पहुंचा करके भी हील कर लो। सबसे पहली बात यह है कि आपकी डेली प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा शक्तिशाली होती है। आपकी डेली प्रैक्टिस ही सबसे ज़्यादा कारगर होगी, क्योंकि आपकी ऊर्जा जितनी ज़्यादा होगी वो ऊर्जा उतनी जल्दी वहाँ तक पहुँच के हील करेगी। तो ये बिल्कुल जिम प्रैक्टिस की तरह है, जैसे आप रोज़ वज़न उठा करके या योगा करके या दौड़ करके अपने शरीर को शक्तिशाली बनाते हो, वैसे ही हम हीलर्स रोज़ प्रैक्टिस करते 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 अपनी आभा को, अपनी चेतना को शक्तिशाली बनाते हैं, ताकि हमारी हीलिंग एनर्जी हमारे काम आए, हम उस हीलिंग एनर्जी से लोगों को हील कर सकें। ज्योति कुमारी जी कहते हैं, गुरुजी आज मेरा लेवल टू का शक्तिपात था और मुझे लेफ्ट हैंड में एनर्जी फील हो रहा है था, राइट में थोड़ा सा भी थोड़ा एनर्जी आ रहा है। हाँ, ऐसा ही होता है बेटा, कभी-कभी बहुत ज़्यादा लगता है, कभी-कभी एक, एक में लगता है, एक में नहीं लगता है। तो वही आपकी जो सिस-, जब सिंबल्स बना के प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे तो वही ऊर्जा धीरे से फूटेगी। जब तक अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं थोड़ा जीवन को संय-, संयमित रखिएगा, है ना, और जो रेकी के जो पांच नियम हैं उसको हमेशा फॉलो करते रहिएगा, तो उससे आप बहुत जल्दी अपनी हीलिंग को पकड़ पाएंगे। म-, डी मंदन जी कहते हैं, डी मंडल जी कहते हैं, ऑटिज्म और हाँ बच्चों को बिना टच किए कैसे हील करें। होनशा जेशुनन सिंबल को बना करके हम अबोध बच-, अबोध बच्चों को हील कर सकते हैं, दूर से भी हम हील, उन्हें हील कर सकते हैं, या उनका एक पेपर में एक, अ, फ़ोटो बना करके या एक पुतले को हम इस तरह से रख करके हील कर सकते हैं। तो ये एक तरीका होता है जिससे हम, अ, बच्चों को हील करते हैं। ऑटिज़्म के लिए बेटा याद रखना कि डाइकोमियो सिंबल बहुत ज़रूरी है और ऋषि डायमंड सिंबल बहुत ज़रूरी है। ऑटिज़्म के लिए उनके आज्ञा चक्र को और पूरे स्पाइनल कॉर्ड को हील करना, पूरे स्पाइनल कॉर्ड को आप सहस्त्रार चक्र के पास हाथ रख करके हील कर सकते हैं। सर मेरा ऑरा कैसा है? सपना गोयल जी कैसा और मेरा ऑरा कैसा है? अब मैं ग्रैंड मास्टर के लिए प्रैक्टिस कर रही हूँ तो मेरा क्राउन चक्र और थर्ड आई चक्र घूमता रहता है और मैं और मेरे शोल्डर हैवी हो जाते हैं। हाँ, समाधि की तरफ जाने के लिए, मतलब कि ज़ीरो थॉट स्टेज में पहुंचने की यात्रा में ये स्टेज भी एक आता है और आप ग्रैंड मास्टर के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप चाहें तो अगले हफ्ते भी ले सकते हैं या अगले के अगले हफ्ते भी ले सकते हैं।
बहुत अच्छा कर रहे हैं आप। इंद्रजीत जी कहते हैं सर मैं, मैं टेरो, टेरो एंड न्यूमरोलॉजी पर यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने जा रही हूँ, please give me your blessing. परमात्मा की आप पर कृपा रहे बच्चा, और अपने आप को बस ये जानना कि जो कोई भी चीज़ बड़ी कब होगी, लोग आपको रिकग्नाइजेशन हो सकता है बहुत लेट से मिले, लेकिन अपनी यात्रा को चलने देना, चलने देना, चलने देना। बहुत लंबी यात्रा के बाद लोगों ने मुझे देखा, पहचाना, बहुत लंबी यात्रा के बाद, है ना। तो डिमोरलाइज बिल्कुल मत होना, मन को हारने मत देना, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, ये देखना ही मत कि क्या रिजल्ट मिल रहा है। आप सिर्फ अपना काम करते जाना, करते जाना, करते जाना। अपने ज्ञान को, अपने अनुभव को लिखो, समझो, आप क्या बोलने वाले हो उसे एक बार समझो, और बस कैमरे के सामने आओ और बोल दो, है ना। मत सोचना क्या है, अपने अनुभव को साझा कर दो। जो उस अनुभव से रिलेट कर पाएंगे वो आपसे जुड़ेंगे, और ऐसा ही होता है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, है ना। तो परमात्मा की कृपा आप पर ज़रूर बनी रहे, और जो सिखा रहे हो उसकी प्रैक्टिस करना शुरू कर दो अच्छे से, क्योंकि करते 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 ना एक ना पोर्टल खुलता है आपके भीतर। वो जो पोर्टल है ना वही आपका शॉर्टकट है। वो पता चल जाता है कि अब मुझे क्या करना है, कैसे बोलना है, कैसे बताना है, कि कौन सा तरीका है जो मुझे सबसे अच्छा लगता है, कौन सा तरीका है जो मेरे सुनने वाले को सबसे अच्छा लगता है। तो वो चीज़ जैसे ही खुलेगी, वो कब खुलेगी? जब आप अपने अनुभव को बार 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 कुरेदोगे, तराशोगे और गलतियाँ करोगे, और गलती करने से नहीं डरोगे। और ये जीवन में हर जगह काम आएगा आप लोगों को, क्योंकि आप सब कहीं ना कहीं प्रैक्टिस करने वाले हो। आप अपने लोगों को, अपने क्लाइंट्स को, अपने स्टूडेंट्स को, अपने पेशेंट्स को हील करने वाले हो। तो परफेक्शन का इंतज़ार मत करना, परफेक्शन नहीं आता, है ना। आपके हिसाब से शायद मैं परफेक्ट हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से मैं जिन गुरुओं को जानता हूँ वो परफेक्ट हैं। तो मुझे समझ में आ गया कि परफेक्शन कभी नहीं आता, परफेक्शन सिर्फ गुजरता है। परफेक्शन उस स्टेशन से आप गुजर जाते हो, परफेक्शन आता नहीं है, आप उसके सामने से गुजरते हो। और अगर रुके तो परफेक्शन ख़त्म हो जाएगा।
परफेक्शन गायब हो जाएगा। जैसे ही आपको लगा कि ये परफेक्शन है तो यहाँ रुके तो परफेक्शन गायब हो जाएगा। तो यात्रा करते रहना पड़ता है, करते रहना पड़ता है, करते रहना पड़ता है। आप लोगों में से बहुत लोगों को पता है कि छः सात महीने पहले ही मैंने बाल उतारे थे और छः सात महीने बाद फिर से मैंने बाल उतारे। अभी अभी मेरे बाल वापस आए थे पूरे और फिर से मैंने बाल उतारे। क्यों? कि कोई तो साधना होगी, कोई तो रीज़न होगा कि मुझे पता है फोकस होने के लिए, फोकस होने के लिए, नई चीज़ों को ग्रहण करने के लिए, स्वीकार करने के लिए सब चीज़ से डिस्कनेक्ट होना पड़ता है। क्योंकि मैं और बहुत आगे की यात्रा कर रहा हूँ ना, और गहरे विज्ञानों को, गहरे गहरे ज्ञानों को सीखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उसकी प्रैक्टिस के लिए, उसकी साधना के लिए हमें इस तरह से उतरना पड़ता है। तो ये सब आप लोगों के लिए नहीं है, अभी जो कर रहे हो उसको प्रेम से करो। मैं बस एक दृश्य दिखा रहा हूँ आप लोगों को, क्योंकि अगर आगे और जाना चाहेंगे तो और लंबी यात्रा है, और जो लंबी यात्रा करना चाहते हैं उसके लिए आज से ही सहज होना ज़रूरी है। पर, परिश्रमी होने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ज़्यादा कठिन श्रम करने की आवश्यकता नहीं है, बस सहज होकर करते जाओ, करते जाओ। जैसे घर में काम वाली आंटी लोग आते हैं, भाई लोग आते हैं, उस घर में सहजता से वो झाड़ू किया पोछा किया, फिर दूसरे घर में सहजता से झाड़ू किया पोछा किया, वो सहजता से करते जा रही है ना। जो लोग रोड साफ करते हैं, जो, जो लोग जो भी अपना काम का सहजता से कर रहे हैं, वैसे ही एक सुनार एक बहुत अच्छी ज्वेलरी वो सहजता से बना रहा है, वैसे ही सहजता से सब आप अपना सिर्फ अपनी प्रैक्टिस करते जाना। आप मत सोचना कि क्या हो रहा है, बस ये देखना कि आप क्या कर रहे हो, ठीक है। शर्मिला जी कहते हैं, sir why don't you share your personal number. <laughs> बेटा जी एक बात बताऊं, कितने लोग हैं सबको बुलाओ तो रिसेप्शन से भी बुलाना, ठीक है, जो फ़ोन उठाते हैं, और वो क्या बोलते हैं पलक, और उसको भी बुलाना।
यस।
<laughs> शर्मिला जी इसका हम जवाब देंगे, है ना। आ, ज्योति जी का, ज्योति जी से बात, ज्योति जी का आप पे भी मैं जवाब दूंगा, आपसे आपकी चर्चा का। सर गुरुजी मुझे आज अट्यूनमेंट के बाद बहुत वीकनेस लग रही है, कोई काम करने का मन नहीं कर रहा है, लगता है बेड पर ही रहूं। जी हाँ, इसलिए मैं हमेशा अपने शक्तिपात के वीडियोस में बताता हूँ, क्योंकि ऊर्जा का इतना बड़ा फ्लो आपके सिर पे गिरा है, शरीर को संभालने में लगता है समय, है ना, शरीर को संभालने में लगता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कहाँ है बाकी लोग, कहाँ हैं?
आए।
आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आरती, आ जाओ, उसके बाद ही करना है। आ, शर्मिला जी कहाँ गए? ये लोग हैं और छः सात लोग और हैं, स्क्रीन पे भी नहीं आ रहे हैं आई थिंक, है ना? सब आ पाए क्या? नहीं आ पाए स्क्रीन पे? आधे लोग स्क्रीन पे भी नहीं आ पाए और, और कुछ लोग हैं जो अभी लगे हुए हैं फ़ोन पे। शर्मिला जी आपके सवाल का जवाब ये है, आ जाओ आ जाओ डिम्पल पीछे आ जाओ, थोड़ा आपस में घुस जाओ ना ताकि दिखो। <laughs> ये जो है टीम के आई थिंक सिक्सटी सेवेंटी परसेंट मेंबर्स हैं और भी छः सात लोग, चार पाँच लोग, कितने लोग हो तुम लोग अभी पीछे? छः सात लोग खड़े हो क्या?
Yes sir.
और एक ये जो बैठी हुई है, ये जो आपके साथ अभी तक पूरे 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 क्लास में बैठी हुई थी। तो शर्मिला जी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पर्सनल नंबर अगर मैं दूंगा तो ये क्लास भी नहीं ले पाऊँगा। इन लोग की सबकी पर्सनल लाइफ ख़राब हो रखी है। <laughs> पूरे दिन ये लोग फ़ोन में बात कर रहे होते हैं और अभी भी ये लोग फ़ोन वोन छुपा के साइलेंट करके किसी को होल्ड करा करके आए होंगे, आई थिंक ऐसा ही कुछ है।
Yes sir.
<laughs> और भी कुछ लोग जो बैठे हुए हैं बात कर रहे हैं, कुछ लड़के भी हैं जो अपना काम कर रहे हैं। तो अगर मैं पर्सनल नंबर शेयर कर दूं, और मज़े की बात बताऊं, मेरा पर्सनल नंबर भी ये जो हरे वाली लड़की है ये उठाती है, क्योंकि मैं पूरे दिन या तो कंसल्टेंसी में हूँ, या तो हीलिंग कर रहा हूँ, या लोगों से बातें कर रहा हूँ, या क्लासेस ले रहा हूँ। पर्सनल नंबर उठाने के लिए भी यही लोग हैं। तो मेरा पर्सनल नंबर मुझे तब पता चलता है कि वो मेरा पर्सनल नंबर है जब मैं बाहर कहीं यात्रा में जाता हूँ, तो मुझे दो पर्सनल नंबर दिए जाते हैं कि इसमें अगर नेटवर्क नहीं रहेगा तो इसमें से आप बात करना। <laughs> तो है, ठीक है, ये सब बताने की ज़रूरत नहीं थी, ये बस आप लोगों को हंसाने के लिए मैं बता रहा था। और ऐसा कुछ नहीं है बेटा कि आप लोग भी जैसे शर्मिला जी ये यात्रा जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे ना, आपके पास भी पर्सनल नंबर नहीं रहेगा। <laughs> ठीक है जी, जाओ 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 जाओ, जाओ, सबका फ़ोन उठाओ, बात करना है। <laughs> ठीक है।
आपकी पूजा करती है।
जय राम जी कहते हैं आज मेरा लेवल वन की अटेनमेंट हुई, बहुत आनंद आया सर। ठीक है, हाँ बहुत आनंद आया सर। सिर में कुछ भारीपन रहा परंतु बाद में ठीक हो गया मेरा। ऑरा कैसा है आपका? ऑरा बहुत अच्छा है जयराम जी, मैं देख पा रहा हूँ। और ज्योति बेटा आपका भी ऑरा आभा मंडल बहुत अच्छा है। आज का पूरा दिन रेस्ट करेंगे। हाँ यही मैं बताता हूँ कि शक्तिपात के बाद हल्का खाएंगे पूरा दिन, हैवी बिल्कुल नहीं खाएंगे। और सुबह सुबह खाली पैर घास में सूर्य की रोशनी में निकलेंगे तो ये सब चीज़ें ना सेटल डाउन करने में हेल्प करता है, है ना। तो जैसा कि आ, कल शाम को छः बजे मैंने अपना आहार लिया था और अभी तक मेरा उपवास चल रहा है। क्यों? क्योंकि जो लोग फॉरेन कंट्री के होते हैं उनके लिए सुबह अभी हुई है, तो शाम को उनका शक्तिपात हुआ, उसके बाद सीधे हम क्लास में बैठ गए। अब ये मीटिंग पूरी होने के बाद रात को एक हल्का आहार लेकर के, मेरा हल्का आहार, हाँ आप लोगों में से एक बहुत अच्छी बात बताना चाहता हूँ, फॉलो करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन मैं एक बात बताना चाहूँगा आप लोग को। जैसे कि मैं मैं बहुत लालची हूँ आम को लेकर के। मैं हर साल करीब एक क्विंटल आम खाता हूँ। हर साल दो महीने आम का जो सीज़न होता है उसमें करीब एक क्विंटल सौ किलो आम मैं खा जाता हूँ। और इसलिए भी मैं उपवास करता हूँ ताकि मैं आम जी भर के खा सकूँ। और क्योंकि मेरे 24 घंटे से ज़्यादा का उपवास हो चुका है तो अभी मैं दो से ढाई किलो आम तो खा ही जाऊँगा। हाँ, आप लोगों को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप ऐसा कुछ, क्योंकि आम में बहुत ज़्यादा कैलोरी होता है, नेचुरल शुगर होता है, पर होता है। तो अगर आप लोगों की जीवन शैली वैसी है, आप लोग योग प्राणायाम वर्कआउट या इंटेंस वर्कआउट करते हैं, तब तो इस तरह से रात को खा सकते हैं। क्योंकि मैं सुबह साढ़े पाँच बजे अपने पार्क में जाके अपना योग प्राणायाम योग अभ्यास, जो कि बहुत हठ योग है, बहुत ज़्यादा मैं हठ योग का अभ्यास करता हूँ जिसमें बहुत ज़्यादा कैलोरी मैं बर्न कर लेता हूँ, तो ये मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को भी ऐसा कोई शौक़ होगा, जैसे मुझे मेरा बहुत शौक़ है, क्योंकि मैं शाकाहारी हूँ, तो मैं शाकाहारी हूँ तो मैं बहुत फलों का बहुत ज़्यादा सेवन कर जाता हूँ, क्योंकि वो मेरा शौक़ है, मेरे को अच्छा लगता है, मेरे मुंह में बहुत अच्छा लगता है। तो मैं एक लंबा उपवास करके मैं जी भर के आम खाता हूँ। और आप लोगों को हंसी आएगी सुन करके, आप लोगों में से ज़्यादा सब लोग कुछ आम को छिल के खा, आम को छिलके को उतार के खाते हैं, सिर्फ गूदे को खाते हैं, छिलके को नहीं खाते हैं। तो वो जो बैंगन फली आम होता है, गोल वाला आम होता है, जिसके छिलके थोड़े पतले होते हैं, सबसे जो गोल आम होता है जिसका मैंगो शेक भी बनता है, मैं उसको छिलके के साथ खाता हूँ क्योंकि मेरे को छिलके के साथ बड़ा टेस्टी लगता है। हाँ बिल्कुल सही बात है, मेरी मम्मी भी चिल्लाती है कि इसमें पाउडर डालते हैं, इसको दवाई डाल के पकाते हैं। मैं सब जानता हूँ, मैं मैं सब जानता हूँ, पर मुझे इसमें स्वाद आता है तो मैं उसको वैसे ही खा जाता हूँ, क्योंकि मैं गांव में पला बढ़ा हूँ बचपन से, तो हमें आदत रही है पेड़ों में चढ़ करके, पेड़ों से गिर के, पेड़ों को से आम तोड़ के खाने की, तो वो आदत नहीं जाएगी। गुरुकुल में भी ऐसे ही पले बढ़े हैं हम लोग, गुरुकुल में भी ऐसे ही हम लकड़ी, फल, सब्जियां चुन के लाने की और खाने की आदत रही है। तो वो कुछ एक ऐसी आदत है जो मैं नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि यही चीज़ मुझे जवान और बच्चा बनाए हुए है, है ना। <laughs> <laughs> तो अपने अंदर की सहजता को बनाए रखने के लिए, अपने अंदर के उस मासूमियत को बनाए रखने के लिए, जो कि सबसे ज़्यादा काम आती है तब जब आप अपने हीलिंग प्रैक्टिस में, अपने साधना में जब फंसते हो, जब आप रुक जाते हो, जब कहीं ठहर जाते हो, जब आपके अंदर घबराहट आने लगती है, जब आपको ये लगता है कि शायद अब ये नहीं हो पाएगा मुझसे, तो आपके अंदर का, आपके अंदर की वही सहजता, जब वो हो सकता है तो ये क्यों नहीं हो सकता? हुँ? वो हो सकता है तो ये क्यों नहीं हो सकता? आपको नहीं हो पाने का डर खत्म हो जाता है जब आप अपने अंदर के उस मासूमियत को बरकरार रखते हो, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। वन प्लस आपका नाम नहीं लिखा है। प्रणाम गुरुजी। गुरुजी आज मेरा एंजल शाइनिंग था बट मेरी कुछ फिजिकल इश्यूज के लिए नहीं ले पाई। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बिल्कुल सबसे बड़ा दुश्मन हीलिंग साइंस में, जब भी हम ऑकल्ट साइंस में कोई भी प्रैक्टिस करते हैं, सबसे बड़ा दुश्मन हमारा होता है रिग्रेट, गिल्ट। कुछ देर के लिए, कुछ मिनट के लिए, कुछ घंटों के लिए आने दो, सहज है वो, आ गया, अब उसको जाने दो, है ना, जाने दो, जाने दो। कभी ऐसा होगा कि आपसे हीलिंग नहीं हो पाएगी, कभी ऐसा होगा आपसे ध्यान नहीं हो पाएगा, कभी ऐसा होगा कि आप प्रैक्टिस नहीं कर पाए, कभी ऐसा हो पाएगा कि आपने ये नहीं खाने का संकल्प लिया था लेकिन खा लिया, कभी ऐसा होगा कि आपके मुंह से कुछ गलत निकल गया किसी के लिए, कभी ऐसा होगा कि आपने गुस्सा कर दिया। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आप, जिसमें आप अपनी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाओगे। रिग्रेट और गिल्ट मत आने देना। आ गया तो उसको जाने दो, स्वीकार करो, जैसे आप हो वैसे खुद को स्वीकार करोगे तो जल्दी से आप अपने आप को बदल पाओगे, जल्दी से आप आगे बढ़ पाओगे। I am not good enough, ये जो लाइन है कि मैं पर्याप्त अच्छा नहीं हूँ, पर्याप्त सही नहीं हूँ, पर्याप्त वैसा नहीं हूँ जैसा मुझे होना चाहिए था, ये हमेशा हम हीलर्स को पीछे खींचती है। हाँ, अभिमान से भी ज़्यादा। एक बार आप अभिमानी हो जाओगे ना तो शायद उतने पीछे नहीं होगे जितना आप मैं नहीं कर पा रहा हूँ, या मैं अच्छा नहीं कर पा रहा हूँ, या मुझसे नहीं हो पा रहा है, या मैं बहुत अच्छा नहीं हूँ, मैं बहुत ठीक नहीं हूँ, मैं बहुत उचित नहीं हूँ, ये भाव हमें पीछे खींचता है। बेशक अभिमान का भाव भी अच्छा भाव नहीं है, लेकिन वो उतना पीछे नहीं खींचता जितना ये भाव आपको पीछे खींचता है। तो अगर नहीं हो पाया, मैं कहीं नहीं जा रहा, मेरी नज़र में आप गलत नहीं हो, मेरे नज़र में आपने कोई गलती नहीं की है, अगली बार फिर से प्रयास करेंगे, अगली बार से फिर से कोशिश करेंगे, मैं शक्तिपात करूँगा, मैं ही शाइनिंग करूँगा। आप मत सोचो कि मेरे हाथ से मैंने शाइनिंग किया और वो वेस्ट हो गया, नहीं, ये सब परमात्मा की मर्जी है। अगर आप एंजल की शाइनिंग ले रहे हो तो ये आपके एंजल्स की मर्जी है कि आप आज लो या नहीं लो, ठीक है, मैं इसमें कोई नहीं होता, ठीक है। तो अपने आप को बिल्कुल भी मुक्त कर दीजिए इस भाव से, ठीक है।
और क्या है, प्रैक्टि-, प्रैक्टिस करने के टाइम अंतःकरण को अपने पाम में कैसे ड्रॉ करूं, वो बहुत डिफिकल्ट है बेटा। अगर ना अंतःकरण के वीडियो में मैंने एक बात अच्छे से बताई है कि इस, ये, इस सिंबल को ड्रॉ नहीं किया जाता, इस सिंबल को सिर्फ कल्पना किया जाता है। और ग्रैंड मास्टर के ज़्यादातर सिंबल को, ज़्यादातर सिंबल को कल्पना ही करते हैं, है ना। अंतःकरण सिंबल का हमेशा कल्पना करके या उसका प्रिंट आउट लेकर ही के ही काम किया जाता है, क्योंकि वो बहुत डिफिकल्ट है, वो बनाया नहीं जाता। हाँ, पर अगर आप सहज तरीके से ड्रॉ कर पाएंगे तो भले करना, नहीं तो उसका हमेशा कल्पना में ही इस्तेमाल करते हैं। ग्रैंड मास्टर के मैक्सिमम सिंबल्स को बनाना सीखना ज़रूरी है ताकि आप किसी को सिखा सको या किसी इंपॉर्टेंट समय पे उसको ड्रॉ कर सको, ज़रूरी है। लेकिन ग्रैंड मास्टर पहुंचते पहुंचते हम इतने आगे बढ़ चुके होते हैं कि हम लेवल 1 से लेकर ग्रैंड मास्टर तक के सारे सिंबल को केवल हवा में कल्पना करते हैं और हाथों में बुला करके फिर अपने आप को हील करते हैं। बट अगेन बनाने सीखना ज़रूरी है, अंतःकरण को बनाना सीखना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, उसकी सिर्फ कल्पना करना, ठीक है। रिश्मा कहती है 16 मई को मेरा मास्टर का अटेनमेंट हुआ, मेरा ऑरा सेवन चक्र कैसा है? अभी थोड़ा कमज़ोर है रेशमा, अभी थोड़ा कमज़ोर है बेटा, है ना। थोड़ा हो सके तो क्या बोलते हैं, हफ्ते में एक दिन की फास्टिंग करो ना, फ्रूट फास्टिंग कर लो, या कर रहे होंगे तो अच्छी बात है, प्रैक्टिस थोड़ी और लगेगी, कमज़ोर है ऑरा, है ना। और तो <clears throat> गलत सवाल क्या है, सवाल तो नमस्ते गुरुजी, मेरे बेटे को ओसीडी है, उसको कैसे हील करूं? हाँ, जब भी इस तरह के कोई मेंटल इश्यूज होंगे तो सेहकी और उद्रेका और ऋषि डायमंड, सेहकी, उद्रेका और ऋषि डायमंड, तीनों सिंबल्स को एक साथ बनाना, हाथों में रखना और आज्ञा चक्र, हृदय चक्र और मूलाधार चक्र, तीनों को एक एक करके हील करना। अफर्मेशन यही रहेगा कि इसका मन शांत हो रहा है, बुद्धि प्रबल हो रही है, बुद्धि प्रखर हो रही है, परमात्मा की ये ज्योति, ब्रह्मांड की ये ऊर्जा इसके मन में समा करके, इसके शरीर में समा करके, इनके इन सभी चक्रों में समा करके इसकी बुद्धि को सही दिशा पर लेकर आ रही है, सही समझदारी पर लेकर आ रही है। आप कोई भी अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हुए अफर्मेशन का उपयोग सिर्फ इतना है बेटा ताकि वो आपकी चेतना को, आपके मन के वाइब्रेशन को सही दिशा पर लेकर के जा सके, है ना। जैसे अगर मैं बोलता हूँ, बिना इशारा किए बोलता हूँ, ये देखो कि लेफ्ट जाना है, तो आपको मालूम है ना कि इधर ही जाना है।
है ना, या मेरे दिमाग को समझ में आता है लेफ्ट जाना है। तो शब्दों का प्रयोग सिर्फ इसलिए होता है, अफर्मेशन के शब्दों का प्रयोग इसलिए होता है ताकि दिमाग में वो वाइब्रेशन पैदा हो सके। हम्म? शब्दों का अपनी शक्तियां हैं, बिल्कुल शक्तियां हैं, पर अगर कोई इंसान गूंगा है और अपने मन में कोई शब्द को बोलेगा या उस, उस, उस बात की कल्पना करेगा, है ना, तो भी उसकी वाइब्रेशन वैसे ही पैदा होगी। अगर आप इसे लोटा नहीं कहते हो तो भी ये लोटा है, कल्पना करने भर से ही इसमें वो शक्ति पैदा हो जाएगा, मन में लोटा पैदा हो जाएगा, आप लोटे को मैनिफेस्ट कर सकते हो। तो वैसे ही है ना। क्या हुआ, अगला क्लास है?
जी सर, बुलाना।
हाँ हाँ ठीक ठीक है ठीक है ठीक है, हो गया क्या टाइम?
यस सर।
तो हाँ अगली क्लास के लिए भी बैठेंगे।
मानसी बैठी है।
एक विमलेश जी कहते हैं सर आज मेरा मनी रेकी का अटेनमेंट था और मुझे गोल्डन पिरामिड से बहुत एनर्जी फील हुआ। हाँ, मनी रेकी और गोल्डन पिरामिड का रिश्ता बहुत अच्छा है। जिस भी, जिस भी हीलर को गोल्डन पिरामिड की एनर्जी मिली है, मतलब ये मान के चलो कि उनकी मनी रेकी का सफ़र बहुत छोटा हो गया है, है ना? क्योंकि एक हाँ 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 चालू करो ना, उसको भी चालू करो, बैठो उनसे बातें करो, क्वेश्चन को पूछो, नमस्ते नमस्ते बोलो <laughs> मेरी तरफ से।
सर सात बज गए सर। यस सर। जी सर। जी सर।
<laughs> हाँ, तो गोल्डन पिरामिड जो भी हीलर को शक्तिपात के समय गोल्डन पिरामिड से ऊर्जा मिली, जो गोल्डन पिरामिड को महसूस कर पाए, ये मान के चलो उनकी प्रैक्टिस की जो यात्रा है वो छोटी हो गई है। तो मनी रेकी आप अपने लिए और दूसरों के लिए बहुत अच्छे से कर पाएंगे। जगदीप जी कहते हैं सर क्या, क्या हम आपसे न्यूमरोलॉजी सीख सकते हैं? हाँ बेटा ज़रूर सीख सकते हैं। हाँ देखो, मैं नहीं सिखाऊंगा न्यूमरोलॉजी या कोई भी अगली हीलिंग जब तक पुरानी हीलिंग साइंस की प्रैक्टिस पूरी नहीं कर लेते, है ना। पुरानी प्रैक्टिस कंप्लीट करने के बाद, पुरानी चीज़ों में महारत हासिल करने के बाद मैं कोई भी नई चीज़ को सिखाऊंगा, ठीक है? आई बात पकड़ में? <laughs> तो बिल्कुल सीखना, जब आपको लगे कि आपने पुरानी प्रैक्टिस पूरी कर रखी है, पुराने सर्टिफिकेट पूरे कर चुके हैं, उसके बाद आप न्यूमरोलॉजी सीख सकते हैं, ज़रूर सिखाऊंगा, है ना। अगला क्या है, ज्योति गुरुजी खाना, गुरुजी खाना पर तो फुल कंट्रोल कर लिया है, लेकिन अपने, अपने बोल, अपने बोलने पर कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ। या तो बहुत बोलती हूँ या फिर बोलती ही नहीं हूँ। <laughs> <laughs> बैलेंस नहीं हो रहा है। डेली थ्रोट चक्र को हील, हीलिंग देती हूँ। गुरुजी हीलिंग के साथ क्या करूँ, उपाय बताइए। कुछ घंटों का मौन व्रत रखना शुरू करो, कुछ घंटों का, ठीक है। उस समय कुछ नहीं बोलना, धीरे धीरे उस मौन, अ, छः घंटे, आठ घंटे और कभी चौबीस घंटे का धीरे धीरे ये करना। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप नहीं कर पा रही हूँ, नहीं कर पा रही हूँ, नहीं कर पा रही हूँ बोलोगे तो वो नहीं हो पाएगा। आप ये बोलिए कि मुझे बैलेंस करना है, मुझे अपने थ्रोट चक्र पे, अब अपने विशुद्ध चक्र पे वाक शुद्धि करनी है, मुझे अच्छा बोलना सीखना है, मुझे सही बोलना सीखना है, मुझे अपने जो करना है उसकी बात की जाए, जो नहीं करना है उसकी बात नहीं करते हैं हम, है ना। तो ये होती है प्रक्रिया। मैं उन शब्दों का प्रयोग, जैसे यहाँ क्लास में भी आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि आप लोग जैसे कोई प्रॉब्लम या कोई बीमारी का नाम लेते हो तो उसका नाम जब मैं लेता हूँ तो ऐसे फिंगर क्रॉस कर लेता हूँ ताकि मैं एक बार बोल के उसे ख़त्म कर लूँ या तो उसका नाम ही ना लूँ। उन शब्दों का प्रयोग करना ही नहीं जो आप जीवन में नहीं चाहते, ठीक है। जो चाहते हो उसको बदल करके करो ना बेटा। देखो एक समझना, एक बहुत अच्छी समझ बता रहा हूँ। हार से बचने के लिए खेलना या जीतने के लिए खेलना, कौन सा बेहतर है? दोनों एक ही चीज़ है। जीतने के लिए खेलना, मैं बहुत जोर से, बहुत हिम्मत से, पूरी मेहनत से लड़ूँगा ताकि मैं हार ना जाऊँ, ये तो नेगेटिव अप्रोच हो गया। मैं बहुत मेहनत से लड़ूँगा ताकि मैं जीत जाऊँ, ये पॉजिटिव अप्रोच है। हम्म? मैं, आ, मैं पैसा कमाना चाहता हूँ या पैसा कमाना चाहती हूँ ताकि मैं अपने सारे कर्जों को ख़त्म कर दूँ, नहीं, मैं अच्छे से पैसा कमाना चाहती हूँ ताकि मैं अपने जीवन में प्रॉस्पेरिटी को, समृद्धि को लेके आ पाऊँ, मैं अमीर हो पाऊँ। उसमें तो प-, कर्जा वैसे भी ख़त्म हो जाए, चीज़ें वही है। हम्म? मैं रो-, एक इंसान अगर ये बोलता है मैं सुबह घर से काम करने के लिए निकलता हूँ ताकि मैं शाम को, ताकि मैं आज भूखा ना मर जाऊँ, और दूसरा इंसान बोलता है कि आज मैं रोज़ सुबह काम पे निकलता हूँ ताकि मैं शाम को अच्छा खाना कमाऊँ, अच्छा कमाऊँ, अच्छा खाना खा पाऊँ। दोनों एक ही मतलब है, बट अप्रोच अलग-अलग है। तो अप्रोच सही होना चाहिए, ठीक है। तो जो करना है उसकी चर्चा बार-बार करें। और अगली क्लास शुरू हो चुकी है तो अगले हफ्ते फिर से मिलते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के हैं, मानता हूँ, लेकिन करते हैं बेटा। I think आपके सा-, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस को मैं पूरे नहीं कर पाया, लेकिन क्वेश्चन के अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोगों के हीलिंग में बहुत काम आने वाली है, है ना। तो चलिए आज्ञा दीजिए, आज मैं आप लोगों के लिए मेडिटेशन भी नहीं करा पाऊँगा बच्चा, तो मैं आप सबके लिए प्रार्थना करता हूँ मेरे गुरुओं का आशीर्वाद आप सब पर बना रहे, परमात्मा की कृपा आप सब पर बनी रहे।
और ये क्लास ख़त्म होने के बाद अपना जो पात्र जल पात्र है उससे पानी तुरंत ग्रहण कर लेना। और जब भी हम मीटिंग जूम मीटिंग में बैठेंगे तो एक पानी का बर्तन ज़रूर रखना है ना, जो हीलिंग प्रैक्टिस में रखते हो, ताकि ये जो सारी बातें, क्योंकि आप जो सुन रहे हो वो वाइब्रेशन वहाँ पे फैल रहा है, तो ये जो पानी है उस ऊर्जा को धारण कर लेता है। तो इस पानी को वापस पी लो ताकि वो शरीर में ही वापस चला जाए, है ना। तो चलिए हाथों को रब करेंगे, फोरहेड पर, आंखों पर, कान पर, सब पांचों इंद्रियों पर, सभी सेंसरी ऑर्गन्स पे लगाइए और धीरे से आंखों के अंदर, अपनी हथेली के अंदर ही अपनी आंखों को खोलिए और हाथों को देखते हुए अपने परमात्मा को याद करके आज के दिन को धन्यवाद कीजिए, आज के समय को धन्यवाद कीजिए, अपने आप को धन्यवाद कीजिए, अपने आसन को धन्यवाद कीजिए, अपने गुरुओं को धन्यवाद कीजिए और अपने ज्ञान के लिए इस यूनिवर्स को धन्यवाद कीजिए। मैं आप लोगों के लिए कामना करता हूँ कि आप सभी एक महान हीलर बने। धन्यवाद। चलो बेटा ये बंद कर दो। तो कैसे बंद करते हैं आपको आता है ना?
Yes sir.
ठीक है, तो ठीक है।